नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस हमारे नए वीडियो में। और दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरह का दोस्तों मैं इस वीडियो में सोफ़ा बनाने के लिए बताऊंगा। और दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, मैं अच्छे से इसमें आपको समझा कर बताने वाला हूं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरह का तीन फीट का यह पौआ है और अढ़ाई बाई अढ़ाई इसका मोटाई है। और और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन जगह हम मार्क मार्किंग लगा दिए हैं और यहाँ पर छेदा करना है तीन जगह, एक पौआ में तीन जगह हम छेदा कर लेते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों यह छेदा कर लिए हैं और एक यहाँ पर ऊपर की साइड और एक बीच में, यह दो इंच का है और फिर से एक नीचे अढ़ाई इंच का हम इस तरह छेदा कर लिए हैं। और दोस्तों इसमें हम आप देख सकते हैं और यह छोटा पौआ में भी हम दो छेदा करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर और यहाँ पर दोनों तरफ हम छेदा कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों इस तरह बीट अढ़ाई एक का बीट है यह, और इस तरह चूर हम बनाकर इसमें हम इस तरह मिला देंगे। और दोस्तों आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ यह तकिया है। दोस्तों इस तरह का तकिया मार्केट में आता है महाराजा सेट के लिए, जो महाराजा का सोफ़ा बनता है उसके लिए आता है। तो इस तरह हम लेकर इसमें चूर बनाकर इस तरह ऊपर की तरफ हम लगा देंगे। चलिए मैं इसको लगाकर आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा ज़रूर, और मैं इस तरह का वीडियो आपके पास हमेशा लाता रहूँगा और नॉलेजफुल वीडियो फर्नीचर संबंधित आपको मिलेगी। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं इस तरह का हम इसमें ठोक दिए हैं बीट लगाकर, अढ़ाई एक का बीट लगाकर और ऊपर तकिया लगा दिए हैं और इसमें कील मार दिए हैं, देख सकते हैं आप। और दोस्तों पीछे की तरफ भी इस तरह कील मार देंगे, आप देख सकते हैं तकिया में पीछे की तरफ मारेंगे। और इस तरह कील मार लेने के बाद दोस्तों इसमें हमको अढ़ाई एक का बीट मिला और मिलाना पड़ेगा और मिलाकर इसमें आप देख सकते हैं चूर बनाकर हम मिला दिए हैं। और छोटा पौआ इस तरह लगा देंगे। छोटा पौआ लग जाने के बाद दोस्तों दोनों तरफ का छोटा पौआ इस तरह लगा लिए हैं, आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसमें आगे का हम बीट लगाएंगे, अढ़ाई एक का आगे का इसमें बीट लगाएंगे और पीछे भी मैं आपको वीडियो में बता रहा हूँ इस तरह आगे का बीट लगा देंगे। चूर बना लिए हैं, इसको हम मिलाकर चूर छेदा में मिलाकर और इसको लगा देंगे।
अब दोस्तों इसमें पीछे की तरफ इस तरह सीधा ही इसको ठोक देना है, इसमें कील मार देना है सीधा ही। इसमें चूर नहीं बनाना है क्योंकि यह इसी तरह बाहर से ही ठोका, इसमें ठोक देना है। और दोस्तों आप देख सकते हैं यह चारों तरफ हम बीट लगा दिए हैं और यह कुर्सी हमारा जो सोफ़ा है यह तैयार हो चुका है। इसमें एक बीच में बीट लगाना है क्योंकि दोस्तों इस पर बस सीट लगेगा तो बीच में ज़रूरी होता है। तो दोस्तों चलिए इस तरह हम बीच में कील मार देते हैं बीट लगाकर। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं हम दोनों कुर्सियों में इस तरह का बीट लगा दिए हैं। और अब बाँह की लगाने की ज़रूरत है दोस्तों, बाँह अब लगाएंगे। तो दोस्तों हम बड़ा वाला कुर्सी भी तैयार कर दिए हैं और वीडियो उसका नहीं बनाए हैं क्योंकि दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है। बड़ा भी वाला इसी तरह बना सकते हैं, देख सकते हैं यह बड़ा वाला हम बना दिए हैं। और दोस्तों इसमें हम बाँह लगाने से पहले इसमें पलाई डाल देंगे क्योंकि बाँह लग जाने के बाद पलाई नहीं डल नहीं पड़ पाएगा, अंदर नहीं जा पाएगा, इसलिए हम पलाई पहले डाल लिए हैं, आप देख सकते हैं। और उसके बाद बाँह लगाएंगे। तो बाँह लगाने के लिए दोस्तों हमको छेदा करना पड़ेगा। छेदा करके भी लगा सकते हैं और और साइड से भी बाँह लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं छेदा करके और बाँह लगाऊंगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, चलिए मैं इस यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इस बाँह में चूर बना दिया हूँ। और दोस्तों चूर बना कर और इसमें छेदा भी कर दिया हूँ। इस तरह दोस्तों दोनों तरफ हमको बाँह लगा देना है, दोनों तरफ छेदा कर लेना है और इस तरह चूर इसमें मिलाकर और कील मार देना है ठोक कर। तो दोस्तों कील मार देना है इस तरह रखकर और हमारा यह कुर्सी तैयार हो गया। अब इस पर दोस्तों फोम हम केवल सिलाकर इस पर हम रख देंगे फोम। और पीछे की तरफ जो फोम सिलवाएंगे वह दो इंची का रहेगा और जो सीट की तरफ जो सीट पर रहेगा वह तीन इंची का रहेगा। और दोस्तों दो इंची का जो फोम हम लगाएंगे उसमें हम सिक्स एम एम का पलाई लगा देते हैं क्योंकि पीठ तरफ इस तरह सिक्स एम एम पलाई लगा कर ठोकेंगे उसमें सिला देंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और हमारा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, इसी तरह नॉलेजफुल इस चैनल पर वीडियो लाता रहूँगा, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।